दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Current Affairs Funda के यूट्यूब चैनल पर। IDBI Executive का फॉर्म निकला हुआ है और बहुत सारे लोगों के अलग अलग डाउट हैं कि सर अगर मेरा आईबीपीएस के थ्रू या आरआरबी पीओ आरआरबी क्लेरिकल में कहीं पर मेरा सिलेक्शन हो जाता है तो क्या मैं आसानी से इस जॉब से छुटकारा पा सकता हूँ? जो सर्विस बॉन्ड है वो ऐसा कुछ तो यहाँ पर नहीं है। रिजिग्नेशन अगर मुझे इस जॉब से देना है तो उसका क्या प्रोसीजर होता है, Notice Period कितना होता है, तो बहुत सारे सवालों के जवाब हैं जो मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो गाइस देखो, सबसे पहली जो कंडीशन है, मैं आपको एक चीज़ यहाँ पर बता दूँ कि अगर आप एक फ्रेशर हैं, ठीक है, और आपके पास में कोई भी जॉब नहीं है, नो जॉब, ठीक है, तो आप इस फॉर्म को अप्लाई करो, आप इसकी तैयारी करो और अगर आपका सिलेक्शन हो जाता है तो जब तक आपका मन करे, जब तक कहीं और दूसरी जगह इससे बेहतर जॉब ना मिल जाए, तब तक आप इस जॉब को कंटिन्यू करो, ठीक है। देखो इसमें क्या है कि ट्वेंटी नाइन थाउजेंड से आपको दे रहे हैं, फिर पहले साल के बाद दूसरे साल ये सैलरी आपकी बढ़ा देंगे, ठीक है, फिर ये थर्ड ईयर में आपको थर्टी फोर तक कर देंगे, मतलब ट्वेंटी नाइन है, फिर I think thirty one के है, फिर आपका थर्टी फोर के हो जाता है। तो उसके बाद आपके पास मौका मिलेगा असिस्टेंट मैनेजर बनने का। तो ऐसे तो आप ये सोचो कि ये कोई फालतूबाजी जॉब नहीं है कि मतलब टाइम पास ऐसा नहीं है, एक प्रॉपर बैंकिंग की जॉब है और आपको एक्सपीरियंस मिलेगा, सीखने को बहुत कुछ मिलेगा। लेकिन हाँ, अगर आपका सिलेक्शन कहीं दूसरी जगह हो जाता है तो आप बिंदास बढ़िया जगह कहीं पर भी आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। अब ये तो चीज़ मैंने आपको बता दी कि किसको अप्लाई करना है, किसको नहीं करना। प्लस जैसे सपोज करो कि आपका सिलेक्शन हो गया, आपकी यहाँ पर जॉब लग गई, अब आप जॉब स्टार्ट करो, आपको चार महीने छः महीने आपने जॉब कर ली या एक महीने भी कर ली, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। इसके बाद आप अपनी जॉब से यहाँ पर Resign दे सकते हो और Resign में आप सीधे लिख सकते हो कि मेरा एक दूसरी पब्लिक सेक्टर बैंक में हो चुका है सिलेक्शन और वहाँ मुझे जाना है, यहाँ मेरी सर्विसेज से मुझे रिलीज़ कर दिया जाए और मुझे क्लियरेंस सर्टिफिकेट दिया जाए, ठीक है। उसका आप जब मेल डालोगे तो आपके पास रिप्लाई आ जाएगा विद इन सेवन डेज में, ठीक है। अब देखो गाइस, दो चीज़ें होती हैं इसमें, जैसा कि कोई भी बॉन्ड नहीं है, मतलब आपको कोई अमाउंट यहाँ पर पे नहीं करना है। अब इस सिचुएशन में आप क्या कर पाएंगे कि आप जैसे आपने मेल डाला, तो मैं एक एग्जांपल ले रहा हूँ कि एक अप्रैल को आपने मेल डाला हुआ है, ठीक है, और एक अप्रैल से लेकर तीस अप्रैल तक आपका होगा Notice Period, ठीक है, मतलब ये थर्टी डेज आपको कंपनी में सर्व करना पड़ेगा। इसके बाद आप जो है अप्रैल के बाद में एक मई से आप अपनी सर्विसेज से रिलीज़ हो जाएंगे और आपको ये क्लियरेंस सर्टिफिकेट दे देंगे। कहने का सीधा सा मतलब यही है कि तीस दिन का मिनिमम Notice Period जो है थर्टी डेज़ का, वो आपको यहाँ पर सर्व करना पड़ेगा। अब एक कंडीशन और आ जाएगी, कोई कहेगा कि सर मेरा तो फटाफट सिलेक्शन हुआ है और मुझे इसी वीक जॉब से Resign देना है, आप सीधे डिपार्टमेंट से बात करोगे तो वो आपको होल्ड पे नहीं रख सकते, रोक नहीं सकते। वो कहेंगे ठीक है, जैसे आपने स्टार्टिंग में थर्टी डेज़ हैं, ठीक है, अब थर्टी डेज़ का आपने Notice Period नहीं सर्व किया, तो आपको थर्टी डेज़ की जो सैलरी डिडक्शन है वो आपको डिपॉजिट करोगे और इससे आपका काम यहाँ पर चल जाएगा, वो आपको नो ड्यूज़ यहाँ पर क्लियर करके दे देंगे। लेकिन आप ये मानकर चलें कि किसी भी डिपार्टमेंट में आप जा रहे हो, ठीक है, तो जो आपका करंट एम्प्लॉयमेंट है इससे आपको कंप्लीटली नो ड्यूज़ और रिलीजिंग रिलीविंग आपकी होनी चाहिए, तभी आप इस डिपार्टमेंट को ज्वाइन कर पाओगे, ठीक है। तो कोई भी परेशानी नहीं आती है, लोगों ने छोड़ा है आराम से, उन्होंने जाकर आरआरबी को ज्वाइन किया, उन्होंने जाकर आईबीपीएस पीओ में ज्वाइन किया। लेकिन हाँ, ये मानकर चलो कि अभी के लिए ये वाली जो जॉब है वो कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस की जॉब है और आपको बैंकिंग एक्सपीरियंस बहुत कुछ सिखाकर जाने वाली है, ठीक है। फ़ीस भी आपने देखा होगा, फॉर्म फीस एक हज़ार रुपये है। अगर आप भरना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि यार मेरा इसमें सिलेक्शन हो जाए, पोस्ट भी एक हज़ार के आसपास है, एक हज़ार छत्तीस पोस्ट हैं, तो मुझे लग रहा है मौका बढ़िया है। आप अपनी अच्छी तैयारी करो, दिल से करो और अपना फाइनल सिलेक्शन लो। उसके बाद जहाँ कहीं भी आपकी डेस्टिनी लिखी होगी आपको लेकर जाएगी। हाँ, Current Affairs Funda आपको IDBI Executive के लिए जो जनरल अवेयरनेस है, जिसमें इकॉनमी, बैंकिंग, स्टैटिक है, ये सब बहुत ही डेप्थ में प्रोवाइड करा रहा है। हर एक मंथ के 500 एमसीक्यूज हम आपको प्रोवाइड कराते हैं हर एक मंथ के, ठीक है। तो ये सारे डिटेल्ड होते हैं, तो आप ये सब ले सकते हैं। ऐप को डाउनलोड कर लेना, ये Current Affairs Funda का मोबाइल एप्लीकेशन है, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और यहाँ पर आपको सारी चीज़ें एक एक करके मिल जाएंगी मंथली फॉर्मेट में, ठीक है, जिसमें बैंकिंग, इकॉनमी, फाइनेंस सब कुछ है। और जनवरी से आप स्टार्ट कर दो, ठीक है, जो जीए पढ़ना स्टार्ट करना है वो जनवरी से कर लो, बेस्ट होगा, क्योंकि जुलाई में आपका एग्जाम है सेकेंड ऑफ जुलाई को, और अगर आप जनवरी से कर रहे हो तो आप बहुत अच्छा खासा स्कोर यहाँ पर ला सकते हो। साठ नंबर का वेटेज है, तो सिक्सटी मार्क्स के लिए ये आपको प्रिपरेशन कराई जाएगी। और हमारा जो एनुअल प्लान है वो आपको एक साल की वैलिडिटी अपकमिंग मिलती है, मतलब जैसे आप मई 2023 में इनरोल्ड कर रहे हो तो मई 2024 तक जितने भी एग्जाम्स आएंगे सबकी तैयारी कराई जाएगी, प्लस पुराना Current Affairs भी आपको वहाँ पर मिल जाएगा। तो आप इसको अच्छे से देखें और अपनी तैयारी करें। लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और आप ऐप को डाउनलोड कर लें। Thank you so much guys, have a good day to all of you. Once again we will meet in the next video.